डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। हमारे सौरमंडल में पृथ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन संभव है, लेकिन आज इस ग्रह का अपना जीवन संकट नजर आ रहा है विराम। जिस तरीके से मानव जीवन शैली में भौतिकवाद और उपभोक्तावादी और लालच बढ़ता जा रहा है विराम। आज इन सब का परिणाम यह है कि यह ग्रह संकट खाई में गिरता नजर आ रहा है विराम। मनुष्य को लगता है कि वह प्रकृति के विनाश की शर्त पर अपना विकास कर लेगा तो यह उनकी सबसे बड़ी भूल साबित होगी विराम। हमें इस बात को कभी नहीं भूलना चाहिए कि पृथ्वी जैसा आदर्श वायुमंडल किसी अन्य ग्रह पर मौजूद नहीं है, इसीलिए इस ग्रह को बचाना सबकी जिम्मेदारी है विराम। पानी का संकट लगातार बढ़ रहा है, वन लगातार सिकुड़ते जा रहे हैं विराम। मानव और अन्य जीव जंतुओं में संघर्ष बढ़ रहा है विराम। हमारे जीवन में प्लास्टिक का बढ़ता उपयोग भी पृथ्वी के लिए घातक सिद्ध होने वाला है विराम। पूरी दुनिया के महानगरों में कचरे के पहाड़ के पहाड़ देखे जा सकते हैं विराम। सवाल यह है कि क्या हम सच में पर्यावरणीय कागजी बातों को वास्तविक रूप से धरातलीय स्तर पर लागू कर रहे हैं या सिर्फ खोखले दावों के भरोसे धरती माँ को बचाने का ख्वाब पाल रहे हैं विराम। पैरा। देश की चुनावी प्रक्रिया में महिलाओं की भागीदारी को भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था की परिपक्वता और प्रभावकारिता का एक महत्वपूर्ण संकेतक माना जा रहा है विराम। राज्य चुनावों में महिलाओं की भागीदारी में वृद्धि देखी गई है और कुछ जगहों पर महिलाओं का मतदान पुरुषों से अधिक हो रहा है विराम। महिलाओं का योगदान भारतीय राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक व्यवस्था में दिनों दिन बढ़ रहा है विराम। यह समावेशी लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए एक सफल प्रयास है विराम। सरकार द्वारा महिलाओं के उत्थान के लिए अनेक कार्यक्रम एवं योजनाओं का संचालन किया जाता रहा है विराम। लंबे समय में इसका काफ़ी सकारात्मक प्रभाव पड़ा और महिलाओं के सोच से लेकर जीवन शैली में बड़ा बदलाव आया है विराम। आज जिस पार्टी को भी चुनाव में जीत मिले मगर उसमें महिलाओं की बहुत भूमिका होगी विराम। पैरा। भूख की त्रासदी पढ़ा विराम। विडंबना है कि एक तरफ अरबों टन खाना बर्बाद हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ 80 करोड़ लोग भूखे सोते हैं विराम। ताज्जुब तो तब होता है जब भोजन बर्बादी में केवल अमीर देश ही नहीं हैं बल्कि गरीब देश भी शामिल पाए जाते हैं विराम। इससे भी ज़्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि भोजन की बर्बादी के मामले में गांव देहात अभी पीछे है, जबकि शहरी इलाके बहुत ज़्यादा आगे हैं विराम। एक तरफ कई देश भुखमरी और कुपोषण की पीड़ा झेल रहे हैं, वहीं सक्षम देश मानवता का ढिंढोरा पीटते हुए भोजन की बर्बादी में अव्वल पाए जा रहे हैं विराम। हर हाल में भोजन की बर्बादी रोकना चाहिए, क्योंकि भूखा व्यक्ति ही जानता है कि एक एक निवाला कितना अमूल्य होता है विराम। अगर भोजन बर्बाद करने वाले भूख की त्रासदी को समझ जाए तो कई लोगों को भूखे पेट सोने पर मजबूर होने से बचाया जा सकता है विराम। पैरा। चुनाव में मतदान का गिरता अनुपात इंगित करता है कि आम मतदाता मत डालने को लेकर उदासीन है विराम। वह इधर कुआं उधर खाई वाली मनोदशा से गुजर रहा है विराम। पक्ष विपक्ष के अनर्गल आरोपों प्रत्यारोपों वाला प्रचार उसे लुभा नहीं पा रहा विराम। महंगाई, बेरोजगारी जैसे उससे जुड़े मूलभूत मुद्दों की चर्चा न होना शायद उसे रास नहीं आ रहा विराम। धर्म के आधार पर ध्रुवीकरण, जातियों के आधार पर तुष्टिकरण उसे हतोत्साहित कर रहा है विराम। चुनाव पूर्व सिर्फ टिकट के लिए किए गए दल बदल से जनादेश को तोड़ मरोड़ कर सरकारें बनाने गिराने से मतदाता खुद को ठगा महसूस कर रहा है विराम। उसे शायद यह भी लग रहा है कि सरकार चाहे किसी भी पार्टी की बने, उसके हालात ऐसे ही रहेंगे विराम। राजनीति और नेताओं से निराशा वाले इस माहौल में चुनाव आयोग की मतदान बढ़ाने की कोशिशें फलीभूत होना मुश्किल लगता है विराम। पैरा। अपने किसी प्रियजन को खोने या उनके बिछड़ने के बाद एक ऐसा खालीपन उभर कर सामने आता है जिसे भरना नामुमकिन सा रहता है विराम। यह इस बात पर भी निर्भर करता है कि उन दो व्यक्तियों में आपसी लगाव किस हद तक रहा और दोनों एक दूसरे के प्रति कितने संवेदनशील रहे या रहे हैं विराम। कई बार यह आपसी लगाव इतना गहरा होता जाता है कि कभी कल्पना में भी बिछड़ने की वे सोच नहीं सकते विराम। किसी ऐसे ही पल में ये पंक्तियाँ फूटी होंगी कि मैं घर में एक कमरा रखूँगा, दूंगा नाम तेरा और उसे तन्हा रखूँगा। वाह क्या बात कही है विराम। पैरा। जीवन और मृत्यु का खेल सभी को पता होता है विराम। सभी को किसी न किसी से बिछड़ना है यह भी पता होता है विराम। मगर फिर भी मन के किसी कोने से इसका भान ही नहीं होता है विराम। कुछ समय पहले एक खबर आई कि लंदन में एक महिला है जो हर दिन सबवे स्टेशन में जाकर बैठती है, केवल 1950 में अपने पति द्वारा रिकॉर्ड की गई घोषणा को सुनने के लिए विराम। 2003 में मार्गरेट के दिल में एक खाली स्थान छोड़कर ओसवाल्ड की मृत्यु हो गई विराम। इसलिए मार्गरेट ने पति की उपस्थिति के एहसास को करीब से महसूस करने का एक तरीका खोजा विराम। और वे उनकी रिकॉर्ड की हुई सूचना सुनने मेट्रो स्टेशन आने लगी विराम। आधी सदी से भी अधिक समय के बाद इस आवाज़ की जगह एक इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्डिंग ने ले ली विराम। पैरा।
दिल्ली और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के करीब सौ स्कूलों में बम रखे होने की सूचना मेल के जरिए देना इसकी ताज़ा कड़ी है विराम। यह मेल बुधवार को तड़के भेजा गया था विराम। उसके बाद स्वाभाविक ही अफरा तफरी का माहौल बन गया विराम। स्कूल खाली करा लिए गए विराम। पुलिस और बम निरोधक दस्ते स्कूलों की छानबीन करने में जुट गए विराम। दोपहर तक पूरे प्रशासन का ध्यान इसी तरफ लगा रहा विराम समाप्त। दोस्तों, इसकी pdf के लिए आप Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, और बाकी आप Telegram पे जाके सीधा सर्च कर सकते हैं stenographer Lokesh, ठीक है। और वहाँ पे pdf के अलावा और भी बहुत कुछ है, जैसे कि लीगल शब्द हो गए, या फिर आपको RSSMB के लिए शब्द चाहिए वो शब्द हो गए। आ, मतलब कह सकता हूँ कि हर तरह का आपको मैटर वहाँ पे मिलेगा यदि आप Telegram चैनल ज्वाइन करते हैं तो, ठीक है। Thank you.